दोकी है, बड़े दोकी है इस लाह में कि सिंदगी भाइश और अराम की सिंदगी गुजारूंगा, मजब मज़े के खाने खाऊंगा, तो मसले मसायली होंगे मेरे साथ, अब पागलों तुझ जैसी बेवार बुटी कुसर से शादी करूँगा, बेवगूफ संदगा हो मैं जै कि तुने, बेवगूफ तो मैं थी, जो आपको समझा ही नहीं, मेरी बेटिया मुझे समझाती रह गए लेकिन मैंने उनकी एक नावानी, और हब ने आपको कुद ही कुए में दा केल दिया, तो बस कर जा ये नाटा क्वाटर जो ना मेरे सामने नहीं क्या कर, चल हड़िया सामने से, और अरत पर हाथ उठाना, म मेहालों तो भी ये जेव नहीं देता, ये मिया बीवी के जादी मामलात में दखल अन्ताथी करें, हाँ, हाँ, हायास चाचों यहां मुझे छोड़ना है, उन्हें क्या पता था कि आप यह तमाशा कर रहे होंगे, तोड़ दिया ना, अब जा सकते हैं यहां से, मैं तो यहा हादि भरक्रा करूँ, मेरा घर है ये और मेरी दीदिया ये, हमारे नहीं की आप आप मामा ने यहां से तक भी कर छाहिए, प्लीस, यह आप पर कर चाहिए प्लीस, प्लीस, उते यह कैर जिये, प्लीस कि सुकून मिल गया आपको और भी किसी के सामने अगर बदनाम करना रह गया तो वो भी करने हमें हमें ये रुस्वाई ये आसो आप ने अपने लिए खुद चुने है कि सका एकित ये हमें हमें अटेब में हमें ले खुद ये में हम झाल झाल मेरी दरवसेगे तुमारे लिए परस्टाइम में किसी लड़की को यह भूल दे रहा हूं आम शूर तुमें अच्छे लगेंगे युर सो स्पेशल फर में मेरे से नसीब काम मैं सोच भी नि सकता हूं कि रशीद इत्मा गिर सकता है तुम पर हाथ उठाएगा जिंदगी में वही सब कुछ तो नहीं होता है ना जो हम चाहते हैं इन तमाम हालात का सिम्धार मैं हूं सेनब मैं हूं अब इन साब बातों का क्या फाइदा आयाज आप से सिर्व मुझे ये कहना था कि आज जो कुछ हुआ है ना उसका जिखर आप एमन से ना कीज़ेगा और ना ही घर में किसी और फर्द से तुम ये सब ना भी कहती तब ही मैं किसी से जिखर ना करता एमन की तरफ से तुम बेफिकर रहा हो वह एमन मेरे लिए बहुत चल्दी परेशान हो जाती है एमन का ख्याल रखूँगा मैं और प्रीज जैनब तुम भी अपना ख्याल रखो अपनी फिकर करो तुम तुम पहले वाली जैनब तो रही नहीं वह जैनब जो पहले जैसा तो कुछ भी नहीं है रहा हूँ जैनब जैनब Hayaat Chachi? जी बिटा क्या बात है, कुछ परिशान लग रहे हैं आप बस बिटा ऐसा ही ऐसा ही तो कोई परिशान नहीं होता कोई ना कोई वजा तो होती है हाँ आप बताना नहीं जारे, वो एक अलग बात है लेकिन खुद को परिशान करने से मसले हल नहीं होता है बेलके हल मुश्किल लगने लगता है हाँ ठीक कह रही होता हूँ दरसल मेरे सर में दर दे मैं आप के लिए चाय बना दो फ्रेश हो जाएंगे अब भी चाय बना के लाते हैं चलें उठें तयार हुए ओफिस के लेट हो जाएंगे आँ जाना तो है लेकिन सोच रहा हूँ जा ओफिस नहीं जाओंगे आफ करो हार रोज ऐसे नहीं कर सकते हूँ चलें जल्दी करें नाशता भी कर मैं अली अच्छा असलाम लेकुम असलाम लेकुम अयान डॉक्टर इश्रत को कॉल करके मेरी आज की अपोइंट्मेंट कैंसल करवा दें क्यों मामा मेरी फ्रेंड्स आ रही हैं ना खाने पर मुझे सारा कुछ रेंच करना है बस इसलिए मैं चाहरी हूँ कि आज की अपोइंट्मेंट कैंसल हो जाए मामा आप मझे बतादें थायारी करनी है आप अराम से डॉक्टर के पास तरी चाहें मामा आप एमन को बतादें आप शूर आप सारी तयारी करलेंगी आप पूरी कोशिश करोंगी आप रिकरना करें चले, आप कहते हैं तो देख लेते हैं हाँ, ठीक से पहुंच गहीं थी तुम कर? हाँ, पहुंच कहीं थी, आयाज अंकल ने डॉप कर दिया था मुझे अच्छा, आयाज चाच उने डॉप किया था? मुझे तो नहीं बताया उन्होंने कैसे बताते हो आपको, हम घर पहुंचे तो यहाँ आफ़त मचीवी थी आपको पता है, रशीद साब अमी को मार रहे थे क्या? रशीद साब ने हाथ उठाया अमी पे? जी हाँ, वो भी चंद पैसों के लिए पिर तो दिमाग खराब होगे इस घर में, जब देखो यहाँ लाड़ाई चगला चलता रहता है ताम आगई हूं मैं यहाँ से मगर आया, शाशी ने तो यहाँ के कुछ भी नहीं बताया अच्छा ही किया जो नहीं बताया वरना आपको भी हमारी तरह शर्मिंदीगी उठानी पड़ कि उनके सामने हाँ, यह तो है यहाँ अज महमान आ रहे है वरना मैं जरूर घर आती मुझे अमी की बहुत फिकर हो रही है अच्छा ठेक है आपी लेकिन आप प्लीज अमी को मत बतायाएगा यह बात मैंने आपको बताया है प्लीज हाँ, खुदा आपके खुदा आपके चुकर है मामा, ताय जान चली गई अब मैं सकून का सांस ले सकती हूँ वो होती है न, तो मुझे ऐसा लगते है मेरे इर्गित आक्सिजन कम हो गई है पुरूच पिटे तुम हर बात कि इतना सर पर क्यों जवार कर लेते हैं देखो, दाट की दावत की सारी जमेदारी भावी एमन को दे कर गी है और वो कितने अत्मिनान से सारा काम कर रही है मामा आप उस लड़की से मेरा मवाजना कर रही है बिटे ऐसा मैं कुछ नहीं कह रही हूँ मैं तो सुर्फ के कह रही हूँ कि ऐसा नहों कि यह सब कुछ करके एमन भावी के दिल में जगा बना ले और तुम यहीं रह जाओ मैं यहीं जगा इमन को नहीं बनाने दूंगी आच्छा चलो ठीक है चाहे दियो तुम हयाज जाच्छा जी बेटा मुझे आपका शुक्रिया अदा करना था किस बात का शुक्रिया घर में जो कुछ भी हुआ बाप में यहां किसी को नहीं बताया आपका बहुत बड़ा अहसान है मुझे पर बाप बेटियों पर अहसान नहीं किया करते तुम मेरे लिए उरूज की तरह हो आइंदा अहसान वाली बात ना करना हम क्या कह रही हो वो रात को महमार आ रहे है ना उनके खाने की तयारी करें अरे तुम में पता नहीं वो लोग नहीं आज दिनर कैंसल होगे अच्छा मेहमानों का आणा कैंसल हो गया है मैं सोच वी थी अम्मी की गर चली जाओं अच्छा ठीक है तो फिर अच्छा करते हैं मैं जब शाम में आता हूं तो चलते हैं मुझे अभी जाना है और कुछ पैसे भी चाहिए हाँ ठीक है मेरे लॉकर से पैसे ले लो एमन सब तीक तो है ना हाँ आप टेंशने ले मैं जल्दी आ जाओंगी ओके मैं जल्दी बाच्छा करते हैं चाहिए जाना तो सकता है मैं झाल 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 का रखती है मैंने आप में आपके डोड़ोंगी जब जल्दी होती है कोई ना कोई मसला हो जाता सब तैयारिया हो गई जी तैय जान गुड आप एमन को भी बुला ले महमाना आप दोनों से मिलना चाहते है तैय जान वो तो घर पे है यह नहीं घर में नहीं है क्या मतलब तैय जान आपके जाने के बाद एमन अपनी अम्मी के घर चेरी गी थी और अभी तक नहीं आई यह नहीं तो गाता कि दावत कैंसल होगी यह नहीं नहीं तो गाता कि दावत कैंसल होगी मुझे एमन को फोन करके फोन बुलाना चाहिए अगर वो मेमानों के बाद आई तो मामा का मूम पहुत खराब चाएगा जीब लड़की है भी फोन तो लेके जाओ आपना एमन यह कुफ क्या करो मैं तुमने रशीद साब से जगड़े वली बाद एमन को क्यूं बता है तो ऐमे इसमे चुपाने वली क्या बात थी और एमन आप इसे क्यों चुपा हुआ जा बस चुप कर जाओ तो और एमन को देखो मुझे पैसे दे रही थी क्या होगी है तुम लोगों को तो क्या हुआ रख लेती न देगा ये जबर्दस्ती ऐसे ये बिलकुल अच्छी बात निया मजबूर ही कर दिया तुम लोगों ने तो मुझे अम्मी वो खयाल नहीं करेंगी तो कौन खयाल करेगा और वैसे भी आयान भाई के पास पैसो की कमी तो नहीं न क्या हो गया माही तुमें क्यों तुम इस तरह से सोचती हो एमन को देखो इतना मैंने कहा कि रुप जाओ आज लेकिन वो रुपी नहीं कैनगी मैं फिर आजाओंगी बात में तो क्या होगा अमी आ जाएगी न बात में हाँ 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 एमन श्राम लेका मामा आइड़ा वो जिम्मेदारी मत लीजे का जो आप पूरी ना कर सकें मैंने आप पर इतबार करके बड़ी गल्ती किये वो तो अच्छा हुआ कि अरूज ने सब कुछ संभाल लिया और महमानों के सामने मेरी इज़त रख ली यह तो आपको पनी अम्मी के घर जाने से पहले सोचना चाहिए था मैं आपको जिम्मेदारी सौप कर गई थी मुझे नहीं पता था कि आप इतनी लापरवा और खेर जिम्मेदार है मुझे नहीं पता था मामा आप गलत समझ रहीं है जी मैं एक बार गलती कर चुकी हूँ आपको सही समझने की आइंदा नहीं करूँगी इंसान को एक ही बार आजमाया जाता है एमन और एक बार अगर कोई आपका भरुसा तोड़ देना तो आइंदा वो भरुसे के काबल नहीं रहता मामा फूप मैं एमन देखे मुझे यह बात बुरी नहीं लगी कि आप अपनी अम्मी के खर गई थी लेकिन आप ज़े पहले बता देती यह को तरीका नहीं था मेरी इंसर्ट करवाने का सब के सामने बहुत अफसोस हो है मुझे आपको कैसे समझाओ आप बिल्कुल मेरी अम्मी की तरह है मैं ऐसा सोच भी नहीं सकते कहने में और समझने में बहुत फरक होता है एमन कितनी देर लगए तुम्हे आने में यार तुम्हें पता है मैं कितना परशान हो रहता और मामा तुमसे बहुत नराज है चालती है अब ही मिली थी उनसे अच्छा बहुत खुसा करें थी मुझे पर इनका खुसा जायज है अगर उनकी जगापे कोई और भी होता तो भी यही करता मामा तुम्हें पहली बार के जिम्दारी थी और तुम्हों जिम्दारी भी पूरी ने कर सकी तुम्हें भी आज ही अपने घर जानब है यार आयान मुझे नहीं पता था कैसे आएंगे सानिया चची ने मुझे कहा कि दावत कैंसल हो गई है इसलिए मैं घर चली गई नहीं आम शूर तुमें सुनने में कोई ने को गलत फैमी होई होगी इस værta कैसे हो सकता है मुझे किसी और ने कहा होता तो मैं ये लाद कभी भी नहीं मालती मुझे सानिया चची ने आजा-टब कैंसल हो गई है नहीं, चलो ठीक है, मैं तुम्हारी या बात मालना, लेकिन कोई और नहीं मानेगा है बात तुम्हारे तो मैं तुम्हें मामा से एक बार कर लेनी चाहिए थी ये फान और तुम अपना फॉन भी ले कर गए मैने कितने दव फॉन किया तुम्हारी अम्मी भी फॉन ने उठा ले थी मैं तुमसे कॉंटाक्ट ही ने कर सका यह भद होती अला परवाई की मैंने अपना फोन बता नहीं कहां रख दिया था जल्दी में निकली तो भूल गई I'm sorry अब आप तो मुझसे नरास ना हो ना, please मैं नरास नहीं हूँ, मुझे सिर्फ इस बात कर सो उस तुम तुम मामसे जा के sorry बोल दो, please मैंने ये शादी सिर्फ और सिर्फ समझोदा के तहद की थी मुझे नहीं बता था कि मेरा ये फैसला मुझे कितनी तकलीब दे सकता है मुझे एक पल भी सकून ने मिल रहा है या कब से मैं कह रही हूँ, ये बैच्छी चेंज करवाए यासमीन से कहें के ये बैच्छी फॉर्ण चेंज करें आज ही मामा और ये सारा एक्स्ट्रा समान, उठाएं और स्टोर में जाकर रखवाएं कब से मैंने आप लोगों से खाया, आप लोग सुनते ही नहीं है बात जाए बला के यासमीन को लाएं पहले मामा करल की गलती के लिए मैं आप से माफी मांगना चाहती हूँ मैं जानती हूँ मैंने आपको बहुत हरच किया है I'm sorry Please, Mama ठीक है, जो हो गया, सो हो गया Next time, ख्याल कीजिए Mama, Mama मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि ताई चान मेरी इतनी तारिफ भी कर सकती है इसी तरह मेरी हर बात पर अमल कर दे रहो फिर देखो तुम ऐसा बहुत अच्छा होने वाला है You are great mom मुझे अपनी तारिफ से जादा ना एमन की बेजिती की खुशी हो रहे है इसे बहुत शौक था ना सब की नजरों में अच्छा बनने का हाँ, पता है, भावी तो बहुत नरास नियुस से मैं तो तो सना है, रात को बहुत गुस्ता है किया इस पर मैं तो कहते हैं, बहुत अच्छा हुआ और उसकी भी अकल टिकाने में आ जाएगी आखिर आपका ही तो आइडिया था ये अरूज, बस बेटा आप उम शाजियत पर ख्याल रख़गों मैं रेख जो तुम उस पर बिल्कुल तवज़ नहीं देती हो कि आपको शाजियत ने कहा है उसने आपको मेरी शिकायत लगाई है वो बिचारा तो कभी भी कुछ नहीं गया था मुझसे अगर फिर भी बीटा प्लीज, मॉम मैं इस टॉपिक पर कोई बात ने करना चाहती आपने तो मेरा सारा मूड ही खराब कर दिया एमन की इंसर्ट का सुनके मुझे इतनी खुशी हो रही थी और आप है के अब एमन तुम आपने मुझसे जूट क्यूं कहा जूट? मैने? किस जूट की बात कर रही हो? मुझे यकीर नहीं आ रहा कि आपने ली बात नहीं सुझे ठीक है मैं रिपीट कर देती आपने मुझसे कहा दावत कैंसल हो गई अब तो याद आ गया होगा आप कली की तो बात है कोई इतनी पुरानी भी नहीं आप वो मॉम ने तु बस ऐसे ही मैं तुमसे बात नहीं करें मैं सानी आउंटी से बात करें हाँ मुझे घलक फेमी हो गई थी बाद में मैं तुम्हें बताने आई थी मगर तुम उस वर्ट ने जा चुगी थी अपनी अम्मी के घर अफ लाँ अँ देखा दुमने यह बहुत तेज है तबाँ अब आप वाव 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 क्या क्या समाल लियाई कुछ नहीं बस वो राशन खतम हो गया था वही लेकर आई हो बहुत अच्छे जब मैं पैसे मांगता हूँ तो मुझे पैसे देने के लिए तुमारे पास पैसे नहीं होते तो ये सावाल लाने के लिए तुमारे पैसे आये कहां से पहली बाद तो ये बताओ तुमा एमन पैसे लेकर दी अब मुझे बेटी से पैसे लेना अच्छा नहीं लगता पहले भी ये घर एमन की पैसों से जलता था तब किस चीज की शरम पहले की बात और थी पहले एमन जॉब करती थी फेकिन अब तो उसने आयान से ही पैसे लेकर दी होंगे ना और ये तो बिल्कुल अच्छी बात नहीं हो क्या सोचता होगा हमारे बारे में आया बस कर दो बस कर दो ये रोना थोना बंद करो अपना ये रोना थोना बहुत होगी ना आया इसे पैसे मांग लो अच्छा खासा दौलत मनना आदमी है थोड़े बात पैसे तुमारे ओपर ये मेरे ओपर खश कर देगा तो कौन सा फरक पढ़ जाएगा मगर मुझे फरक पढ़ता है दामाद के पैसों से गर का खर्च चलाना मुझे अच्छा नहीं लगता अच्छी खेंटी की बात लगती है ये मुझे अब बसकर इसको कर बेखेंट अब आगे एक लफ़ी निकाला ला था अशर नशर ते ना खराब करके रहा तुमका ना पूरा कुछ तो लिहास कर लें आप दोनों घर से बाहर आवाज जा रही आप दोनों की हर्मक घर में शोर से राबा करते रहते हैं देखिया एक छोटी की भी पर निकला आए समाल के रहा किसको बोल जादा ना बोला करें मेरे रहा के अश्लाम वलकुम भावी वालकुम भावी उरूच का है बता ले अपने कमरे में होगी अँ नकता है आज आप लिक भूद धगए हैं हाँ, आपस में बहुत काम था आज़ आज़ अच्छा, आप फ्रेश हो जाएं, मैं घाना लगा देँ शाजे भाब भी फैश हो जाए, मैं खाना लगा रही हूँ, साथ दिखा लीजएगा नई भाबी, मैं अरूज के साथ खाना काऊँगा ठेक अरूज तुम यहाँ बैठी हो, मेरे कपड़े कहां रखे है मुझे क्या पता, तुमारी अलमारी में रखे होंगे वैसे भी यास्मीन तुमारी कपड़े रखती है न, जाकि उससे पूछ लो यास्मीन इस घर की मुलासमा है, मेरी बीवी नहीं और वैसे भी मेरी चीजों का ख्याल रखना तुमारी जिम्मेदारी है एमन भाबी कोई देख लो, आयान भाई का कितना ख्याल करती है उनकी कितनी फिकर करती हूँ तुम मेरा कॉम्पिटेशन उस मिडिल क्लास लड़के से नहीं करो उसे तो ये सब कुछ करने की आदफ है न, उसके घर में कौन सा मुलाजिम थे हैरत यो रूच, तुम मेरी बात समझने के बजाए मुझ पही बरस रही है लड़ाई तुमने शुरू की है शाजिए, मैं जानती हूँ, इस वक्त तुम किसकी जबान बोल रहे हो फोगाट सेक हुरूच, एमन भाबी ने मुझसे कुछ नी कह रहे मैं भी महसूस करता हूँ, मैं भी देखता हूँ तुम मेरी वाइफ, अगर मैंने कुछ शेयर कर लिया तो कौन सी आफ़ अता गई बेवकूफ किसी और को बनाओ शाजिए, मैं जानती हूँ, एमन मुझसे जलती है इन मिडल क्लास लड़कियों को जलने के स्वाग कुछ नहीं आता परूश तुम बिला वज़े ऐमन भावी को ब्लेम कर रही हूँ, ये हम दोनों का मामला है तुम बिला वज़न को क्यों बीच में ला रही हूँ शाजेब, तुम अन मर्दों में से हो जिने अपनी बीबी में सारी बुराईयां और दूसरों की वीडियों सारी अच्छाईया नजर आती है अरूश तुम गलत बात कर रही है तुम है अंदाजा भी है कि तुम क्या कह रही है प्लीज शाजेब मैं बहस करने के मूड में नहीं हूँ मुझे जो कहना था मैंने कह दिया बगारी सोचे कि तुम्हारी बातों से किसी को दुख पहूंचे है ना एमन तुम चाहती क्या हो मुझे सकून से क्यों नहीं रहने देती क्या हो गया है अरूश ये तुम मुझे से पूछ रही हो क्या हुआ है देखो अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम आपस में बैठके सॉल्फ कर लेते हैं इस तरह चीख क्यों रही हो क्यों इस घर में सब को बता चलना चाहिए कि तुम्हारी आकात क्या है तुम्हें अभी भी चैन नहीं मिला तुम्हें आयान को तुम उससे छीन लिया तुम अभी मेरे जिन्दगी बरबात करने एक पीछे क्यों तुली वी हो क्यों बताओ क्यों देखो रूट जो बात है सिर्फ वो करो जरूरी नहीं है कि मैं तुम्हारी हर बात का जवाब दू वाट तुम कर भी क्या सकती हो तुम्हें से बर्दाश ही करना होगा तुम्हें सबसे बड़ी गलती इस घर में आके किये और इस से भी बड़ी गलती तुम शाजेब को मेरे खिलाफ भड़का के कर रही हो मैं ऐसा क्यों करूंगी मैंने शाजेब से तुम्हारे खिलाफ कोई बात ने की है तुम्हें कोई गलत पहनी हुई है वाव तुम्हें तु बेस्ट एक्ष्रस का इवार्ड मिलना चाहिए शरम आनी चाहिए तुम्हे मेरी जिंदगी अजब करके रखी है जिस मोहले से तुम आई हो ना शायद वहां ये सब कुछ होता होगा यहां ऐसा कुछ नहीं चलेगा औरूज यह किस तरह बात करियो तुम एमन के साथ बाबा आपको नहीं बता एमन ने मेरे साथ क्या किया है इसने शाजब से शाचू बिलीव ने मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है आप चाहें तो शाजेब को बुला के पूछ रहे हैं छून पॉल रही है ये गुरुज देखो ये छूटी छूटी गलब फैमियों पे लड़ना अच्छी बात नहीं है चलो शाबस खत्ब जगडा खत्ब मैंने कुछ नहीं कहा मैंने इसा कुछ नहीं किया है अब चाहें तुझ शाजेब को बुला के पूछ ले चानता हूँ चानता हूँ तुम फिक्र नहीं करो अब में वो मुझे कुछ पैसे चाहिए इतने मैसे पचास हजार रुपे तुम पचास हजार रुपे तुमारे दमाग तो ठीक है क्या करोगी तुम इत्ते पैसो का मुझे लैपटॉप लेना है तुम जानती भी हो बेटा कि घर में पैसों की कितनी तंगी हो रही है और यह सब देखने के बावजु तुम्हारी खायश है के कम होने का नाम ही नहीं ले रही मैं जब भी आप से किसी जीज के लिए पैसे मांग क्यों अपना रोना लेकर बैट जाती है जिनको आप बड़े शौक से इस घर में लेकर आई थी उनको कहें ना इस घर के खर्चे उठाएं सारा दिन घर में बैठके सिफ टीवी देखते हैं या खाना खाते हैं और तो उनको कुछ करने आता नहीं है माहीन माहीन आइसता बात करो बेटा उस शखसना अगर सुन लिया न तरही कोर हंगामा खड़ा हो जाएगा इस घर में मैं क्यों आइसता बोलूँ आप उनसे इतना डरती क्यों आखर मैं रशीद साबसे नहीं डरती अपनी हिससे डरती बेटा महले बाले सुनेंगे तो क्या कहेंगे कि इनके घर में हर वक्त लड़ी जगड़ा होता रहता है यह आपको दूसरी शादी करने से पहले सोचना चाहिए था वो भी इस निखटू इंसान से इससे शादी किया अपने यह ताना तो और दुमें सारी संदगी सुनना पड़ेगा खलती जो ऐसी की है यह आलाया कोई माफी भी होगी मसकरो बीटा कब तक ऐसे रोती रोगी दिको तुम्हें तब्रत खराब हो जाएगी बाबा ने मुझे पहली बार घुसे से डाटा है और वो भी एमन की वज़े से आपको पता है मेरी कितनी इंसल्ट हुई है मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा गो जुरूर पहले तुम्हां एमन का नाम तक नहीं सुनना चाहते थे बिलकुल उसके खिलाफ थे और अब एद्नी हम दर्दी ऐसा लगता है एमन ने बाबा पे जादू कर दिया है पहले आयान को मुझे से चीना और अब बाबा को भी मत परिशानों मेरा बच्चा मैं हूना तुम्हारे साथ मैं तुम्हारे साथ कोई ज्याती होने नहीं दूंगी बात करती हूँ मैं तुम्हारी ताही जान से तुम्हारे बाब से रहने दे मामा ताही जान से बात करने को कोई फायदा नहीं एमन बड़ी चलाकी से सारी बात मुझ पर ही रख देगी और मैं ही सब के नजरों में बुरी बनूँगी क्या है तो तुम सही रही हो लेकिन इस लड़की को मैं छोड़ूंगी नहीं देखना रूज मिटा रहने दे बाबा मुझे आप से कोई बात में करने आपने एमन की बज़े से मेरी इंसल की मुझे तो लगता है मैं आपकी बेटी नहीं एमन मैं आपकी बेटी है रूज सही तो कह रही है वो आपने एमन के लिए और रूज को डाटा मेरी बेटी को याज मुझे आप से ये उमीद नहीं थी मैं रूज को समझा रहा था सानिया चूटी चूटी बातें एक्डोर कर देनी चाहिए खामखा अंगामा नहीं करना चाहिए ये तो अच्छा हुआ कि मैं वहाँ पहुँच गया सोचो अगर मेरी जग अंजुमा भी वहाँ जाती तो अरूज को बहुत ज़्यादा डांती हाँ तो कौन सा घलत कहा अरूज ने और वैसे भी एमन को अरूज और शाज़ेप के बीच में नहीं आना चाहिए अब ये बात मैं तुम्हें कैसे समझाओ सानिया एमन ने शाज़ेप से कुछ नहीं कहा ये बात तुम शाज़ेप से पूछ सकती हो देखो सानिया, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि मेरी बेटी अरूज का घर बसा रहे है और ये बात तुम भी चाहती होगी देखो, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि मेरी बेटी खुश रहे मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि तुम अरूज को समझाओ एमन से बिलावजा उलजना अच्छा नहीं है इस तरह वो खुद को भी डिस्टरब कर रही है और एक बात हमारे लिए अच्छी नहीं है प्लीज अच्छी नहीं है अच्छी नहीं है मैं तुम्हें नहीं बुला सकती मैं तुमसे अब भी महबत करती हूँ रूज प्लीज तुम कैसी बाते कर रहे हूँ तुम मेरे भाई की बीवी हो ऐसी बाते करना तुमें जैब नहीं देती मैं इस शादी से खुश नहीं हूँ तुम ये बात जानते हो मैं पहले भी तुमसे महबत करती थी और अब भी तुम ही से महबत करती हूँ तुमाग खराब हो गया तुमारा अब बस करो खुद का नहीं तो हमारे रच्टा का तो ख्याल करो प्लीज मेरे बात समझने की कोशिश करो मैंने ये शादी सिर्फ और सिर्फ समझोदा के तहट की थी मुझे नहीं बता था कि मेरा ये फैसला मुझे कितनी तकलीप दे सकता है मुझे एक बल भी सकून नहीं मिल रहा है याँ भूज मेरी बात समझने की कोशिश करो तुम